नमस्कार नमबाला प्रेकिंग न्यूस में आपका स्वागत है हरियाना में लॉगडॉन का एलान होते ही सडकों पर लोगों की भारी आवाजाई देखने को मिली अपने घरों से दूर रह रहे हैं लोग अपने घर वापसी करने लगे ऐसे में हरियाना सरकार ने लॉगडॉन के दोरान लोगों को राहत देते हुए हरियाना रोडवेस की कुछ बसों को लोगों की डिमांड पर चलाने का फैसला लिया है हरियाना में करोना के बढ़ते परकोप को देखते हुए हरियाना सरकार ने 7 दिनों का लॉक्ड़ॉन लगाया है कर लॉक्ड़ॉन का एलान होने के बाद से ही हरियाना की सडकों पर लोगों की भारी आवजाई देखने को मिली घर से दूर नौकरी कर रहे वो अन्य जगां पर रह रहे लोग अपने घर वापसी कर रहे हैं इसी कारण आज लॉक्ड़ॉन के बावजूद सडकों पर भारी आवजाई देखने को मिली इसी कारण सरकार ने लॉक्ड़ॉन में भी रोडवेज बसे चलाने का फैसला लिया है ताकि लोगों को अपनी मंजिल तक पहुँचने में कोई दिक्कत ना हो लेकिन बसें सिर्फ लोगों की संख्या अनुसार ही चलेंगी अंबाला शहर के बस अड़े पर काफी लोग बसों की प्रतिक्षा करते होई नजर आये जब लोगों से हमारी टीम ने बात की तो उन्होंने बताया कि सरकार ने एकदम से लॉक्ड़ॉन का एलान कर दिया है जिसकी वज़े से घर से बाहर रहे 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 लोगों को अपने घर वापिस जाने में परिशानी का सामना करना पड़ रहा है वही रोडवेज जीम अमबाला ने बताया कि कल हरियाना सरकार दुआरा लॉक्ड़ॉन लगाने के बाद आदेश आये हैं कि 50% कपैस्टी के साथ पब्लिक ट्रांस्पोर्ट चलेगी उसे के हिसाब से बसों का चलन किया जाएगा बसों में सुरक्षा की दरिष्टी से करोना नियुमों का पालन किया जा रहा है बसें फिलहाल डिमांड की हिसाब से चल रही है उन्होंने बताया कि हमारे यहां से पलायन के चलते उतर परदेश से बसों की ज्यादा डिमांड आ रही है उर खास तोर पर चाहिए कज देहान अड़ की हो गी और लोगों को यह बता है बताया जा रहा है आपना पर अबेर्नेस बिराएं जा रही है कि दो कस के द्यूरी और मास्क पहना प्रोरुका पे पहने जाए जिसमें फोर कोशिश कर रहे हैं कि सक्ति हो सकаны पहले तो रोटेशन जो थी जैसे हमारा एक रोटा जो निकालते थे हैं उसके मुसार चल रहा था लेकिन आपकों कि दिल्ली जैसे लॉक्डाउन पीछे लगा तो उससे क्या हुआ यहां से सवारियां पहले भी कम थी और वहां से तो और भी कम हुई तो इसको देखते हो मद् पहले ही सरकार ने लॉक्डाउन का एलान एक दिन पहले किया था लेकिन सरकार के इस फैसले से यात्री नाखुश नजरा रहे हैं यात्रियों का कहना है कि सरकार को लॉक्डॉन करने से 3-4 दिन पहले एलान करना चाहिए था ताकि अपने घरों से दूर रह रहे लोग अपने घर वापसी कर सकते बहराल अंबाला से जुड़ी हर एक अपडेट पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ हमारे फेस्बुक पेज अंबाला ब्रेकिंग न्यूस पर और हमें YouTube पर वे सस्क्राइब करें और अपने फोन स्क्रीन पर डेली अब्रेट स्पाने के लिए प्ले स्टोर से हमारी अप को डाउनलोड करना ना भूले